गांधीनगर मार्केट सुभाष रोड तिकोना पार्क की एक बिल्डिंग में लगी भीषण आग, चार फायर दमकल गाड़ियों ने बुझाई आग। जैसा कि आप देख सकते हैं कि गांधीनगर सुभाष रोड तिकोना पार्क की ये बिल्डिंग है जो इसकी सेकंड फ्लोर में आग लगी है। बताया जा रहा है कि शॉर्ट सर्किट से आग लगी थी। फायर ब्रिगेड की चार गाड़ी मौके पर आई जिन्होंने आग पर काबू पाया। फायर ब्रिगेड को साढ़े बारह बजे कॉल की थी जो दो बजे आग पर पूरा काबू पा लिया गया। मार्केट के लोगों का कहना है कि यह इस बिल्डिंग में डेढ़ महीने में दूसरी बार घटना है, जो डेढ़ महीने पहले भी इसमें आग लगी थी, जो लाखों का माल जलकर राख हो गया था। अब आज फिर इसमें लगी है। मार्केट वालों का कहना है कि आज सोमवार था, मार्केट बंद थी, इसीलिए जो फायर की गाड़ी थी वो आराम से आ गई। अगर आज और दिन होता, अगर आज छुट्टी नहीं होती तो इस आग विकराल रूप ले सकती थी, काफी दुकानें, काफी मार्केट में आग फैल सकती थी। सोमवार था इसलिए ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। और जो फैक्ट्री के ऑनर हैं उनका कहना है कि हमारा लाखों का माल जलकर राख हो गया है। इसमें आप देख सकते हैं कि एक छोटा सिलेंडर भी था जो वीडियो में देख सकते हैं, कुछ इस सिलेंडर से भी आग बुझाने की कोशिश की गई।
सर क्या नाम है आपका?
विजय मेहंदीरत्ता।
सर कैसे आग लगी थी ये?
ये उस तार शार्ट से बता रहे हैं तार शॉर्ट शॉर्ट सर्किट गिनती में थोड़ी है कोई पैसा दो चार पाँच लाख का तो हो ही गया होगा इतना तो होता ही है माल।
अच्छा कितना नुकसान हुआ होगा?
लगी थी कुछ पता लगा और क्या हुआ था उसके बाद?
एक्चुअली में क्या था, हम यहाँ बैठे थे दुकान पे तो काफ़ी शोर आने लग गया। एकदम देखा तो हम लोगों ने धुआँ निकल रहा ऊपर से, तो आग लगी पता चला। तो दमकल की गाड़ियाँ आई, तीन चार गाड़ियाँ आई और काफ़ी लोग इकट्ठे हो गए। नुकसान हुआ है। वहाँ दुकानदार है, अंदर मार्केट है, उनका नुकसान हुआ है। दो तीन गोदाम है उनके, जितना भी माल था सब जलकर राख हो गया, पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। नुकसान उनका काफ़ी हुआ है।
अच्छा दमकल समय पे आ गई थी मतलब?
हाँ, लगभग पाँच सात मिनट दस मिनट बाद दमकल समय पे आ गई थी।
हाँ। अंदर नहीं था जब आग लगी थी?
नहीं नहीं, अंदर कोई नहीं फंसा था। बाकी कोई व्यक्तिगत हानि नहीं हुई किसी की। बाकी सामान का नुकसान जो हुआ है वो गलत है।
हाँ। तो पहले भी एक ज़्यादा ही आग हाँ हाँ।
इसी बिल्डिंग में ही डेढ़ महीने महीने डेढ़ महीने पहले आग लग चुकी है। ये डेढ़ महीने में दूसरा चांस है, इसी बिल्डिंग में ही आग लगी है।
ठीक आज बंद है खुली होती तो और ज़्यादा दिक्कत हो सकती थी जाम बहुत होता है यहाँ तो।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। एक्चुअली में क्या, मार्केट में रश काफ़ी है, माहौल थोड़ा सा ऐसा है, गर्म का सीज़न चल रहा है, तो यहाँ पैकिंग वगैरह भी होती है हमारी गली में, तो माल भी लाखों रुपए का लोगों को पड़ा होता है, जिससे काफ़ी भयंकर हानि हो सकती थी अगर बाज़ार खुला होता था।
हम्म। हाँ।
आज बाज़ार बंद था, बस ऊपर वाले की मेहरबानी हो गई, कम नुकसान में बचाव हो गया, नहीं तो ये विकराल रूप बन सकता था। अगर बाज़ार खुला होता तो बहुत ज़्यादा हानि होती और जान माल चलो सब सुरक्षित है, कोई दिक्कत नहीं है, बाकी भगवान की कृपा है।
ठीक है। Thank you thank.